Now listen carefully, आज 24 January है, 24 January 1950 को क्या हुआ, समझे, 24 January 1950 को शम्विधान सभा से जुड़े तमाम जो सदस गन थे, वो एक जगह इकठा हुए, शमवेथ हुए, गैदर्ड हुए और सम्विधान के संदर में कुछ बाते की, पहले तो रास्ट्रिय गान और रास्ट्रिय गीत, रास्ट्रिय गान जनगनमन अधिनायक जया है और रास्ट्रिय गीत वंदे मात्रम इन दोनों को रास्ट्रिय गान और गीत के रूप में सुईकृती प्रदान की ये सदसिगन आज ही दूसरा पॉइंट आज ही के दिन जो हमारे शमविधान की मूल प्रतियां इंगलिश में लिखी गई उनकी तीन ओरिजिनल कॉपी इंगलिश में लिखी गई तीनों पर विधिवत रूप से तमाम उपस्थित सदस 284 थे जिन में एक अधिक्ष डॉक्टर राजंदर प्रशाद थे डॉक्टर राजंद प्रशाद ने प्रथम हस्ताक्षर किये और उनके बाद 283 अन सदसगर फॉलो करते हुए हस्ताक्षर किये तो हमारे शमविधान की मूल प्रतियां इंगलिश में जो तयार हुई वो तीन थी और तीनों पर बारी बारी से 284 सदस ये जो तमाम सदस उपस्थित थे और वहीं तमाम थे बाँके डैथ कर गए नहीं थे तो इतने लोगों ने हस्ताक्षर किये तथा और क्या हुआ इसी 24 जैनवरी को समिधान सभा के सदश ने राष्ट पती के रूप में डॉक्टर राजंदर परशाद उपराष्ट पती के रूप में डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्टन का चैन किया चैन क्या नुक्त होंगे यानि नॉमिनेट तो नहीं होता नुक्ती तो होती नहीं शपत लेंगे तो वो 26 जनुवर्य 1950 को दो ऐसे पद है जिसका शपत ग्रहन होता है नुक्ती नहीं होती राश्टपती और उप्राश्टपती की तो चैन कर दिया समिधान सभा ने और फिर समिधान सभा उसी दिन भंग हो गई डिजॉल्व हो गई और समिधान सभा भंग हुई समिधान सभा के सभी सदस ठीक है फिलिप कर गए अस्थाई शंसद में लेकिन वो कब से माना जाएगा 26 जनवरी 1950 से और स्थाई संसद की शुरुवात हो गई ये सारे वहां मेंबर बन गए और राश्टपती उप्राश्टपती की रूपे शपत ले लिए हमारे डॉक्टर आजेंद परशाद और सर पली राधा कृष्ण ये सारी बाते तैक अब हुई थी 24 जनवरी को तो 24 जनवरी का ये भी एक पहलू है